हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? होप सो अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज का ये सेशन मैं क्लास नाइन्थ के लिए लेने जा रहा हूँ और इसमें हम जो टॉपिक देखेंगे वो है motion. ऑलरेडी मैंने इसके पाँच छह क्लासेस लिए हुए हैं, आप जाके प्लेलिस्ट से चेक कर सकते हैं। चलिए आज का ये सेशन हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज के इस सेशन में जो हमारा पहला टॉपिक है वो है Velocity. इससे पहले हमने क्या देखा है? स्पीड। स्पीड क्या होता है? स्पीड होता है डिस्टेंस बाय टाइम। समझने की कोशिश करना, स्पीड क्या होता है? Distance by time. जहां पर डिस्टेंस क्या होता है? डिस्टेंस एक स्केलर क्वांटिटी होता है, क्योंकि डिस्टेंस के पास क्या है, हमने देखा था डायरेक्शन नहीं होता। और टाइम की तो बात छोड़ ही दो, हम कहीं भी जाए कुछ भी करें, टाइम तो बस चलता ही रहता है ना, उसका कोई भी अपना डायरेक्शन नहीं है, हम उसे देख नहीं सकते ना। समझ में आ रही है बात? चलो, डायरेक्शन क्या है? डायरेक्शन हम कब पता लगा सकते हैं किसी भी चीज का? किसी भी चीज का डायरेक्शन हम तब पता लगा सकते हैं जब क्या है, हम उसे देख सके, है ना। कोई अब यहाँ पे ये बोलेगा हम हवा को भी तो महसूस ही कर सकते हैं, देख नहीं सकते, लेकिन हवा जब बहती है तो उसके वजह से क्या होता है, चीजें इधर से उधर होती है ना, पेड़ हिलता है, है ना, पेड़ के मूवमेंट या फिर किसी भी और चीज के मूवमेंट की वजह से जो हवा क्या करता है उसमें लेकर आता है अपने फोर्स से, उसकी वजह से हम पता लगा पाते हैं क्या कि हवा का क्या है, डायरेक्शन क्या है। होप सो आप, आप समझ रहे होंगे, है ना। चलिए उसी तरह अब यहां देखते हैं Velocity. Velocity क्या है? Velocity होता है डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम का रेशियो। समझने की कोशिश करो। स्पीड को हमने क्या देखा था? स्पीड देखा था हमने डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है, जहां पर डिस्टेंस क्या था, स्केलर क्वांटिटी था, टाइम का कोई भी डायरेक्शन नहीं। It means जो स्पीड है, अगर हम बात करें टाइम के पास अपना तो वैल्यू है ना, चलो वैल्यू रहने दो, लेकिन डायरेक्शन क्या है? डायरेक्शन तो ये डिस्टेंस तय करेगा। और यहां पर डिस्टेंस का क्या है, डिस्टेंस के पास कोई डायरेक्शन नहीं है, जिस वजह से क्या होता था, स्पीड का भी कोई डायरेक्शन नहीं होता था। इस वजह से स्पीड किसमें आ जाता था, स्पीड आया था स्केलर क्वांटिटी में, है ना। क्यों, किसकी वजह से, इस डिस्टेंस की वजह से। लेकिन हम जब Velocity की बात करेंगे तो Velocity के पास क्या है, डिस्प्लेसमेंट है, और इस डिस्प्लेसमेंट के पास क्या है, मैग्नीट्यूड तो है ही, लेकिन साथ ही साथ इसके पास अपना खुद का एक डायरेक्शन भी है। हम देखते थे ना कि अगर मान लो कोई एक पॉइंट यहाँ है, कोई पॉइंट यहाँ है, इस पॉइंट से इस पॉइंट पर पहुंचने के लिए बहुत सारे पाथ, लेकिन जो सबसे शॉर्टेस्ट पाथ होता था, जिसका की डायरेक्शन फिक्स्ड होता था, जो इनिशियल से फाइनल पॉइंट पर जाने के लिए, वो तो एक स्ट्रेट लाइन होता था। इसका पाथ क्या है, फिक्स्ड है, इसका डायरेक्शन भी फिक्स्ड है, क्योंकि इसके पास क्या है, डिस्प्लेसमेंट के लिए सिर्फ एक ही ऐसा पाथ है, स्ट्रेट पाथ, जो सबसे शॉर्टेस्ट है। और हम क्या है, हमारा मूवमेंट कहीं भी हो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हमें इनिशियल से फाइनल पे पहुंचने के लिए हमारे पास एक फिक्स्ड रास्ता था जो सबसे छोटा पाथ था, जिसे हम डिस्प्लेसमेंट कहते थे। अगर हम इधर से इधर मूव करेंगे, क्यों, क्योंकि दो पॉइंट के बीच हम क्या है, सिर्फ एक ही स्ट्रेट लाइन खींच सकते हैं ना, उसके ऊपर कितना भी लाइन खींच लो, वो कर्व होगा या टेढ़ा होगा, कुछ भी होगा, लेकिन स्ट्रेट लाइन सिर्फ एक ही खींच सकते हैं। समझने की कोशिश करो बात। इसीलिए डिस्प्लेसमेंट क्या था, हमारा सबसे शॉर्टेस्ट पाथ था, और इस वजह से हमारा डायरेक्शन भी फिक्स था कि हमको एक क्या है, एक स्ट्रेट लाइन में मूव करना है। होप सो आपको वापस से मैंने रिकॉल करवा दिया कॉन्सेप्ट। चलिए अब देखिए डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया हमारा, वेक्टर। इस वजह से क्या है, Velocity डिस्प्लेसमेंट में डिपेंड कर रहा है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर हो गया, it means velocity भी क्या हो गया, वेक्टर हो गया। चलिए अब देखना है यूनिट। कुछ भी करो, चाहे हमने स्पीड देखा था, स्पीड में था डिस्टेंस अपॉन टाइम, हम Velocity देख रहे हैं, इसमें है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। ध्यान दो, Velocity में भी टाइम सेम है, क्या बोलते हैं, स्पीड में भी टाइम वैसा ही है। चलो ठीक बात है, टाइम का यूनिट क्या है, टाइम का यूनिट है सेकंड। लेकिन हम बात करें अगर डिस्प्लेसमेंट की और यहां करें डिस्टेंस की, दोनों को देखो, दोनों तो भैया लेंथ ही है ना, डिस्प्लेसमेंट भी लेंथ है, डिस्टेंस भी लेंथ है, तो मतलब अगर डिस्टेंस की यूनिट मीटर थी तो डिस्प्लेसमेंट की यूनिट भी तो मीटर ही रह जाएगी ना, क्योंकि दोनों क्या है, लेंथ है, और नीचे क्या है, टाइम है, मतलब इसका भी यूनिट क्या हो गया, मीटर पर सेकेंड। इसीलिए यूनिट क्या हो गया, मीटर पर सेकेंड। किसमें, एमकेएस सिस्टम में, है ना, एसआई सिस्टम में। और वहीं पर सीजीएस सिस्टम में क्या हो जाएगा, मीटर का सेंटीमीटर, सेकेंड का तो एज it is second ही रहेगा। होप सो आपको इतनी बातें अभी तक जो मैंने कही है वो समझ में आ गई होगी। चलिए अब आगे देखते हैं। अब देखिए यहां पर एक पॉइंट लिखा है, पॉइंट क्या लिखा है, the distance, sorry the direction of velocity is along the direction of displacement. सही बात है ना, हमने Velocity क्या देखा, Velocity हमने देखा डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। यहां टाइम तो इसको क्या देगा, एक वैल्यू तो दे देगा अपना टाइम, लेकिन डायरेक्शन अगर कोई देगा तो वो है डिस्प्लेसमेंट। अब बॉडी जैसे जैसे मूव करेगा, जिस पाथ को फॉलो करेगा, यानी उसका डायरेक्शन अब यहां पर जो डिसाइड करेगा वो है डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों है इसके पास। ठीक है, टाइम तो अपना एक वैल्यू दे देगा, है ना, कोई भी वैल्यू दे देगा, जितना भी वैल्यू होगा जितने में हम पाथ कवर करेंगे, लेकिन डिस्प्लेसमेंट ही वो है जिसके पास मैग्नीट्यूड भी है लेकिन एक्स्ट्रा में क्या रखता है, ये डायरेक्शन रखता है। तो मतलब Velocity अगर हमें क्या करना है, Velocity अगर का सॉरी डायरेक्शन अगर हमें देखना है, जानना है कि हमारा जो motion है उसके अकॉर्डिंग में हमारा डायरेक्शन क्या है, तो उसका पता कौन लगा कर देगा Velocity के अंदर, वो देगा डिस्प्लेसमेंट। होप सो अब आपको ये बात क्लियर होगी। अब यहां पर हमारे पास जो अगला टॉपिक है वो है यूनिफॉर्म Velocity. अब समझिए, यूनिफॉर्म का मतलब ऑलरेडी मैंने आपको पहले ही समझा दिया है, मतलब समान। यहां पर है Velocity, अगर यहां पर यूनिफॉर्म motion होता, यहां पर हमने यूनिफॉर्म स्पीड भी देख लिया है, अब यहां पर हम क्या है, Velocity देखेंगे। अब समझिए बात, यहां पर यूनिफॉर्म motion में हमने क्या देखा था, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर करना, same as it is uniform speed में भी देखा था। यहां पर Velocity है, स्पीड और Velocity में क्या डिफरेंस है? स्पीड और Velocity में सिर्फ जो डिफरेंस है वो है डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट टर्म का। मतलब यूनिफॉर्म स्पीड के वक्त क्या था कि इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर करना है, लेकिन यूनिफॉर्म Velocity के लिए क्या हो जाएगा, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम के अंदर हमें क्या करना होगा, इक्वल डिस्प्लेसमेंट कवर करना होगा। मतलब यहाँ पर अगर हमने इक्वल डिस्प्लेसमेंट कवर किया डिस्टेंस की जगह, तो वहाँ पर जो हमारा क्या बोलते हैं इक्वल इंटरवल के अंदर, तो वहाँ पर हमारा वो क्या कहला जाएगा, यूनिफॉर्म Velocity. और यूनिफॉर्म स्पीड क्या हो जाता अगर हम इक्वल डिस्टेंस कवर करते इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम के अंदर। चलिए ये बात तो क्लियर हो गई। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, इसे समझने की कोशिश करते हैं ये क्या कहना चाह रहा है। यहाँ पर ये कह रहा है कि Velocity को हम दो तरीके से चेंज कर सकते हैं। कैसे चेंज कर सकते हैं अब समझिए। Velocity को तो एक हम क्या कर सकते हैं, स्पीड चेंज करके चेंज कर सकते हैं, और दूसरा कैसे चेंज कर सकते हैं, डायरेक्शन को चेंज करके और स्पीड को कांस्टेंट रखकर। मतलब ये कहना क्या चाह रहा है समझिए। यहाँ पर मान लो कि सपोज एक आदमी है, ये आदमी चल रहा है, चल रहा है। अब क्या है, इसके पास जब ये चल रहा है तो इसके पास अपनी स्पीड होगी, कुछ कुछ तो होगा, कुछ तो स्पीड होगी ना इसकी। मान लेते हैं हम एक्स मीटर पर सेकेंड है इसकी स्पीड, चलो ठीक बात है। अब ध्यान दो, Velocity के पास मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है और स्पीड के पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। अगर हम मैग्नीट्यूड को चेंज कर रहे हैं तो it means हम स्पीड को चेंज कर रहे हैं। इसीलिए ये कह रहा है by changing the speed of the body, it means he, it means ये क्या कहना चाह रहा है, ये कहना चाह रहा है कि अगर हम जो आदमी मूव कर रहा है उसकी मैग्नीट्यूड को चेंज करें, it means उसके स्पीड को चेंज करें, स्पीड की वैल्यू को चेंज करें, तो हम क्या कर सकते हैं, Velocity को चेंज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि Velocity मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों पर डिपेंड कर रहा है। चलिए ये बात तो आपको होप सो समझ में आ गई होगी। अब दूसरा लिख रहा है क्या, अब लिख रहा है यहाँ पर डायरेक्शन चेंज करके। बिल्कुल Velocity में क्या है, डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों है। स्पीड चेंज करेंगे तो उसकी मैग्नीट्यूड चेंज हो जाएगी, और अगर हम उसकी डायरेक्शन चेंज करेंगे तो बॉडी क्या होगा, कहीं और, उसे अगर इधर मूव करना था तो बॉडी क्या है, उल्टी जगह मूव कर जाएगी। मतलब जैसे ही हम डायरेक्शन चेंज करेंगे उसके स्पीड पर फर्क पड़ना शुरू हो जाएगा, मतलब उसके मैग्नीट्यूड को क्या होगा, वो घटता बढ़ता हो जाएगा। समझने की कोशिश करिए। सपोज मान लो कोई एक बॉडी आ रहा है, आ रहा है, अचानक से टर्न आ गया, जैसे ही टर्न आया कि हम क्या करते हैं, स्पीड को स्लो करते हैं। क्यों? क्योंकि हम गिर सकते हैं, बाहर की तरफ फेंका सकते हैं, है ना, हम यहाँ पर जा सकते हैं इस टर्न पर, इसलिए हम क्या करते हैं, टर्न पर आते ही हम क्या होते हैं, स्लो हो जाते हैं, और टर्न के अकॉर्डिंग क्या होता है, अपने आप को ढाल लेते हैं, अपनी स्पीड को कंट्रोल करते हैं। मतलब यहाँ पर जैसे हम स्ट्रेट आ रहे थे, स्ट्रेट जैसे कर्व आया, मतलब स्ट्रेट से आता थे कर्व मतलब डायरेक्शन चेंज होना, जैसे ही डायरेक्शन चेंज हुआ यहाँ पर हमारा मैग्नीट्यूड पर भी क्या पड़ा, फर्क पड़ा। होप सो आपको अब ये बात समझ में आ गई होगी कि Velocity कैसे चेंज कर सकते हैं। Velocity हम चेंज कर सकते हैं स्पीड ऑफ बॉडी को क्या चेंज करके या फिर डायरेक्शन को चेंज करके।
या फिर आप दोनों को अगर चेंज कर दे तब भी चेंज हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। चलिए अब आगे देखते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास जो टॉपिक है वो है Variable Velocity। अब समझने की कोशिश कीजिए, आपको अभी मैंने पीछे बताया कि Velocity को हम चेंज कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर नाम ही लिखा है वेरिएबल, वेरिएबल मतलब चेंजिंग, मतलब यहाँ पर ये खुद ही कह रहा है कि Velocity चेंज हो रहा है। तो अभी हमने देखा Velocity कैसे चेंज कर सकते हैं। Velocity हम चेंज कर सकते हैं कैसे? Velocity चेंज करते हैं स्पीड को चेंज करके या फिर डायरेक्शन को चेंज करके, और अंत में आपको मैंने कहा भी था या फिर दोनों को चेंज कर दो तब भी Velocity क्या होगा, चेंज हो जाएगा। वेरिएबल मतलब non uniform, non uniform in the sense कि इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में अब इक्वल डिस्प्लेसमेंट कवर नहीं करेगा बॉडी, और अगर जब बॉडी ऐसा करेगा तो वो हो जाएगा किसमें, Variable Velocity में। होप सो आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होगी। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पर जो अगला टर्म है वो यह है, लिखा है हुआ Instantaneous Velocity। ऑलरेडी इंस्टेंटेनियस का मतलब मैं बता चुका हूं कि एक इंस्टेंट ऑफ टाइम में है ना, हमको प्रॉम्प्टली चाहिए, चलता चलता बॉडी रुक गया, हमको उसी वक्त चाहिए। चलिए देखते हैं यहां पर क्या कह रहा है, Instantaneous Velocity। ऑलरेडी इंस्टेंटेनियस हमने देखा है, Velocity को हमने समझ लिया है। अब इन दोनों को क्या करना है, कंबाइन करके हमें देखना है। मतलब कोई बॉडी मूव कर रहा है तो बॉडी मूव कर रहा है तो बॉडी पार्टिकल से बना हुआ है, यानी उस बॉडी के अंदर जो पार्टिकल का मूवमेंट है या फिर उस बॉडी का मूवमेंट है वो चलते चलते किसी भी जगह रोक कर अगर हम उसे बोल दे कि हमें यहां पर इसकी Velocity बताओ, it means उस समय जो वहां पर Velocity होगी बॉडी की उस गिवन इंस्टेंट ऑफ टाइम पर, उसे ही हम कहेंगे क्या, Instantaneous Velocity। जैसा हमने इंस्टेंटेनियस स्पीड में देखा था, as it is same to same instantaneous velocity है। बस यहां पर क्या चेंज है, यहां Velocity है, वहां स्पीड था। Velocity वेक्टर है, वो स्केलर था। Velocity के पास मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों है, उसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड था। होप सो आपको सारे डिफरेंसेस समझ में आ रहे होंगे और आप रिलेट करने की कोशिश कर सक रहे होंगे। चलिए यहां पर क्या लिखा है फिर, direction of instantaneous velocity is along the tangent to the curve describing the path, है ना, if the body undergoes curvilinear motion. चलिए ये क्या कह रहा है मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। अब देखिए हम यहां क्या कर रहे हैं, डिस्प्लेसमेंट टाइम का एक ग्राफ ड्रॉ कर रहे हैं और किस केस में ले रहे हैं, जब बॉडी क्या है, नॉन यूनिफॉर्म है। चलिए नॉन यूनिफॉर्म होगा तभी तो वो कर्व बनाएगा, अगर वो यूनिफॉर्म हो जाएगा तो वो एक स्ट्रेट लाइन पे भाग जाएगा। और ये यहाँ बोल रहा है जब बॉडी क्या है, कर्वी लीनियर मोशन में, मतलब कर्व बनाएगा, तो वहां पर क्या होगा, वहां पर जो उसका टेंजेंट होगा उस कर्व का, वही दिखाएगा क्या, उसका Instantaneous Velocity। अब समझने की कोशिश कीजिए टेंजेंट होता क्या है, पहले हमें ये समझना है। अगर हमारे पास सपोज एक सर्कल है, ये सर्कल दिख रहा होगा आपको, समझने की कोशिश करना खाली, है ना। टेंजेंट वो लाइन है जो किसी भी सर्कल को बाहर से छू कर निकलता है।
मतलब एक ऐसा लाइन जो सर्कल के एक पॉइंट को छूकर निकल गया, मतलब सर्कल को टच करते हुए जो पॉइंट चला जाएगा वही उस सर्कल का क्या हो जाएगा, टेंजेंट हो जाएगा। और सर्कल भी तो एक कर्व है ना, इस कर्व को क्या हो गया, किसी एक पॉइंट से छूकर ये निकल गया, तो ये लाइन जो हो गया इस कर्व का, इस सर्कल का क्या हो गया, टेंजेंट हो गया। होप सो आप टेंजेंट को समझ गए होंगे। अब हम देखते हैं कि आखिर ये कहना क्या चाह रहा है। ये कहना ये चाह रहा है कि जब बॉडी कर्वीलिनियर मोशन को फॉलो कर रहा था, यहां पर देखो एक कर्व बन रहा है, तो क्या बोल रहा है, यहां पर जो इस कर्व का टेंजेंट होगा, मतलब ये लाइन, वही क्या होगा, उसका Instantaneous Velocity को दिखाएगा। अब समझिए टेंजेंट क्या होता है। टेंजेंट का जो रेशियो होता है वो होता है वाई एक्सिस का change divided by X axis का चेंज। यहां पर आपको पत, आपने अभी तक पढ़ा नहीं है ट्रिग्नोमेट्री, वो क्लास टेंथ के अंदर है, नहीं तो आपको मैं समझा सक रहा था, फिर भी आपको मैं कोशिश करता हूं यहां पर। चलिए देखते हैं दूसरे पेज पर। अब देखिए सपोज हमारे पास एक क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल है। राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है, जिसमें एक एंगल 90 डिग्री का होना चाहिए, ठीक है, और दो एंगल कॉम्प्लीमेंट्री होना चाहिए। कॉम्प्लीमेंट्री इन द सेंस कि इन दोनों का सम मिलाकर क्या होना चाहिए, 90 डिग्री होना चाहिए, और एक एंगल अकेला ही 90 डिग्री होना चाहिए। ऑफ कोर्स होगा ही ना, क्योंकि एक एंगल का सम 180 होता है, 180 में से अगर 90 यही हो गया तो बाकी रिमेनिंग दो एंगल का सम मिलाकर कितना होगा, 90 डिग्री होगा। चलिए अब ध्यान देते हैं। टेंजेंट कहने का मतलब है टेन थीटा से। थीटा क्या है, सपोज मान लो कोई एक एंगल गिवन है, ये जो टर्म लिखा है ना ऐसा, ये अंडे की तरह और बीच से कटा हुआ है, इसे बोलते हैं हम थीटा, ठीक है, ये थीटा है, इसे थीटा पढ़ते हैं। और ये टेंजेंट को हम शॉर्ट में टेन बोलते हैं, मतलब टेन थीटा मतलब टेन ऑफ एंगल, कोई एंगल जो यहां पर गिवन है हमारे पास इस पॉइंट पर, है ना। चलो अब क्या करना है, हमें टेन थीटा का वैल्यू लिखना है। टेन थीटा की वैल्यू लिखने के लिए हमें राइट एंगल ट्रायंगल, मतलब आगे जाएंगे हम ट्रिग्नोमेट्री, तो उसमें हम सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल को ही डील करते हैं और इससे ही हम निकालेंगे ट्रिग्नोमेट्री। ये जो यहाँ पर टेन, टेन थीटा लिखा है इसकी वैल्यू, तो टेन थीटा की वैल्यू क्या होती है, टेन थीटा की वैल्यू तो ये जो एंगल दिया है ना, गिवन एंगल, इसके जो ऑपोजिट का साइड है इसे बोलते हैं परपेंडिकुलर, और ये जो जमीन से सटा हुआ साइड है इसे बोलते हैं बेस, और इस राइट एंगल ट्रायंगल का जो सबसे लंबा साइड है इसे बोलते हैं हम हाइपोटेनियस, है ना। चलो यहां पर परपेंडिकुलर को मैं पी से डिनोट कर रहा हूं, बेस को बी से और हाइपोटेनियस को एच से। तो मतलब टेन थीटा क्या होता है, ये जो एंगल दिख रहा है ना, इस एंगल का जो ऑपोजिट साइड वो होगा परपेंडिकुलर। तो मतलब टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर, एक तो इस एंगल का ऑपोजिट का साइड और दूसरा ये जमीन से लगा हुआ साइड जिससे ये एंगल निकल रहा है, मतलब इस एंगल के ऑपोजिट का साइड और दूसरा इस ये एंगल जहां से निकल रहा है ऊपर की ओर वो साइड, मतलब बेस, यानी परपेंडिकुलर बाय बेस। मतलब अगर हम कोऑर्डिनेट सिस्टम की बात करें तो आप ध्यान दीजिए, अगर हम इसे ऐसे अगर इंक्रीज कर दें तो ये लाइन जो बेस था ये एक्स एक्सिस पर चला गया और ये जो परपेंडिकुलर था ये किस पर चला गया, वाई एक्सिस पर। इसीलिए मैं आपको बोल रहा था टेंजेंट निकालने के लिए कर्व का हमें क्या करना होगा, उसका रेशियो वाई एक्सिस का डिफरेंस और डिवाइडेड बाय एक्स एक्सिस का डिफरेंस। चलिए अब वहाँ उस कर्व पर जाकर देखते हैं कि कैसे निकालेंगे। तो अब देखिए यहाँ पर ये कर्व दिख रहा है हमें, हमें क्या है इसका टेंजेंट निकालना है। टेंजेंट मतलब स्लोप है ना, इसका हमें अब क्या निकालना है, टेंजेंट निकालना है। जैसे ही इसका हम टेंजेंट निकालेंगे, आप ध्यान दें, टेंजेंट मतलब मैंने स्लोप बोला, मतलब अगर ये कर्व है, इस कर्व का मैं अगर एक टेंजेंट खींचूं यहाँ से तो ये क्या होगा, इस इसको देखिए, इस लाइन को और इस लाइन को, इसको ऐसे टच करता हुआ जाएगा, मतलब ये क्या होगा, एक ऐसा झुका हुआ लाइन बन जाएगा इस लाइन की वजह से। और ये जो ऐसा झुका हुआ लाइन होता है ना, इसे हम बोलते हैं स्लोप। ठीक है, समझने की कोशिश करो। और यहाँ पर कोई भी एक पॉइंट सी ले लिया, कोई भी एक पॉइंट बी ले लिया, है ना, इक्वल इंटरवल बोल रहा है, इक्वल इंटरवल में क्या हो रहा है, वो क्या कर रहा है, वो जो डिस्टेंस कवर कर रहा है ना एक गिवन इंस्टेंट टाइम पे, हमको उस, हमको उस पर निकालना है। तो हमने क्या किया, कोई भी एक पॉइंट सी ले लिया और कोई भी एक पॉइंट बी ले लिया, है ना, इंस्टेंटली ले लिया कोई भी दो पॉइंट। और वहाँ से क्या करेंगे, अब हम टेंजेंट निकालेंगे। टेंजेंट निकालने के लिए क्या करेंगे, इस पॉइंट सी से नीचे की तरफ एक लाइन बढ़ा देंगे और इस पॉइंट बी से पैरेलल एक लाइन बढ़ा देंगे एक्स एक्सिस के, और ये दोनों पॉइंट और सॉरी ये दोनों लाइन जिस पॉइंट पर कट जाएँगे उस पॉइंट को ही हम कुछ पॉइंट डिनोट कर लेंगे। और उसके बाद अब ध्यान देना, उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर इसको नीचे ले आओ और इस पॉइंट को नीचे ले आओ। अब इस बी को ऐसे करके इधर बढ़ा लो और इस सी को ऐसे करके इधर बढ़ा लो। इससे क्या हो जाएगा, इससे ये हो जाएगा कि हमें इस कोऑर्डिनेट सिस्टम पर इन दोनों पॉइंट्स का कोऑर्डिनेट मिल जाएगा, सभी पॉइंट का कोऑर्डिनेट, है ना। यहाँ से अगर हम जाएँगे तो ये पॉइंट कुछ दे देगा वाई एक्सिस का एक पॉइंट, और ये पॉइंट ऊपर जाकर दे देगा एक्स एक्सिस का पॉइंट। पी के पास अपना कुछ एक्स वाई का कोऑर्डिनेट आ जाएगा। उसी तरह बी के पास इधर से वाई का मिल जाएगा, इधर से इधर जाने से वाई का मिल जाएगा, सॉरी इधर से जाने से एक्स का मिल जाएगा, मतलब बी के पास भी कुछ एक्स वाई का कोऑर्डिनेट। उसी तरह सी में इधर से और इधर से जाएँगे तो सी के पास भी कुछ एक एक्स वाई का कोऑर्डिनेट मिल जाएगा। तो उससे क्या होगा, उससे ये हो जाएगा कि हमें पी और सी दोनों के लिए वाई का कोऑर्डिनेट मिल जाएगा, ये लाइन इधर से आकर। और यहाँ पर ध्यान दे, इस बी और पी के लिए यहाँ से ये लाइन उठेगा तो इस पॉइंट से जाएगा तो बी के लिए एक्स का कोऑर्डिनेट, और या इस पॉइंट को यहाँ से लेंगे तो ये पॉइंट मिलकर बन जाएगा पी के लिए एक्स का कोऑर्डिनेट। अब ध्यान दो, अब मैंने बताया टेंजेंट निकालने के लिए वाई एक्सिस का डिफरेंस और एक्स एक्सिस का डिफरेंस का रेशियो चाहिए। तो वाई एक्सिस का डिफरेंस क्या हो जाएगा, सी फाइनल पॉइंट पे है, पी से ऊपर है सी, मतलब सी क्या है फाइनल, और पी यहाँ पर क्या आएगा इनिशियल, मतलब सी माइनस पी, समझ रहे हो बात। सी का जो वाई का कोऑर्डिनेट है वो माइनस पी का जो वाई का कोऑर्डिनेट है वो, उन दोनों का डिफरेंस लेंगे तो क्या है यहाँ पर ये है डिस्प्लेसमेंट का एक्सिस, मतलब इन दोनों का चेंज आएगा, मतलब डिस्प्लेसमेंट का चेंज आएगा, मतलब डेल्टा एस, ये डेल्टा दिखाता है चेंज को, है ना। ये जो ट्रायंगल बना है ना, इसे हम पढ़ते हैं डेल्टा, और ये डेल्टा दिखाता है चेंज को। और यहाँ पर वैल्यू जो हो रही है एक सी की आप वाई जो सॉरी सी की जो वाई कोऑर्डिनेट है और पी का जो यहाँ पे वाई कोऑर्डिनेट है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या दिखा रहा है, डेल्टा एस। और ये वेक्टर ऊपर इसलिए लगा हुआ है क्योंकि ये वेक्टर डायरेक्शन को दिखा रहा है, क्योंकि Velocity क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। आप समझ रहे होगे कि ये एरो क्या है, ये एरो जो लगाते हैं हम, ये वेक्टर क्वांटिटी के लिए लगाते हैं। चलिए स्केलर पर नहीं लगाते क्योंकि स्केलर के पास अपना डायरेक्शन नहीं है, ठीक है। और जहां पे वेक्टर लिखा रहेगा उसके ऊपर हम एरो से डिनोट करेंगे। चलिए अब क्या है, अब ये है एक्स एक्सिस। इस एक्स एक्सिस पे हमें क्या करना है, यहां पर एक कोऑर्डिनेट एक्स का, यहां पर एक कोऑर्डिनेट एक्स का, मतलब P जो है B से आगे है, मतलब P यहाँ पे फाइनल और B यहाँ पे इनिशियल, मतलब P का एक्स एक्सिस का पॉइंट माइनस B का एक्स एक्सिस का पॉइंट। और ये एक्स एक्सिस किसको डिनोट कर रहा है, टाइम को, मतलब यहां पर जो वैल्यू का चेंज निकलेगा P minus B का, वो निकलेगा टाइम का चेंज, मतलब यहां पर डिस्प्लेसमेंट डिवाइडेड बाय टाइम, मतलब यहां पर डिस्प्लेसमेंट का चेंज डिवाइडेड बाय टाइम का चेंज, इन दोनों का जो रेशियो होगा वो क्या मिल जाएगा हमें, वो मिल जाएगा Instantaneous Velocity. किसके लिए, एक कर्वीलीनियर मोशन के लिए। होप सो आपको अब सारी बातें क्लियर हो गई होगी, मैंने डिटेल में आपको समझा दिया है। चलिए आगे देखते हैं। अब यहां पर जो हमारा अगला टॉपिक है वो क्या है, Average velocity. एवरेज के बारे में ऑलरेडी हमने लास्ट लेक्चर्स में देख लिए हैं और Velocity के बारे में हम इस लेक्चर में ऑलरेडी समझ चुका है हमने। यहां पर अब एवरेज और Velocity को मिलाकर कंबाइन कर कर हमें क्या क्या है देखना होगा। हमने देखा था एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड हमने क्या देखा था, एवरेज स्पीड हमने देखा था total distance by total time, मतलब स्पीड था तो डिस्टेंस आ गया, Velocity है तो क्या आ जाएगा, डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा। सारा कॉन्सेप्ट वही था जो एवरेज स्पीड का था, बस यहां पर Velocity है इसीलिए यहां डिस्प्लेसमेंट आ गया, बाकी everything will remain the same. Hope so you understand. और यहां पर क्या है, Velocity है, इसीलिए एवरेज लग जाने से कोई चेंज नहीं आएगा कि ऐसा मतलब Velocity का सब कुछ चेंज हो गया प्रॉपर्टी, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। Velocity वेक्टर था तो मतलब Average velocity भी Velocity ही है, इसका मतलब ये भी क्या होगा, वेक्टर ही होगा। और फॉर्मूला क्या हो जाएगा Average velocity का, total displacement divided by total time. Hope so you understand. चलिए आगे देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब यहां पर Average velocity से रिलेटेड जो कुछ पॉइंट्स लिखे हैं उसे हम देखते हैं। वो क्या है, Average velocity of a moving body may be equal to zero. ये क्यों ऐसा बोल रहा है, क्योंकि हमने देखा था डिस्प्लेसमेंट क्या है, जीरो हो जाता है कब, जब एक बॉडी जिस पॉइंट से चला है वापस लौटकर उसी पॉइंट पर आ जाए। क्यों हो जाता है, क्योंकि उस केस में उसका इनिशियल और फाइनल पॉइंट दोनों सेम हो जाता है। और डिस्प्लेसमेंट के लिए हमने क्या देखा था, फाइनल माइनस इनिशियल पॉइंट, जहां पर फाइनल इनिशियल दोनों सेम मतलब डिफरेंस जीरो। और यहां पर Velocity है, Velocity किसको रिलेट कर रहा है, डिस्प्लेसमेंट को, और डिस्प्लेसमेंट अगर जीरो होगा तो मतलब Velocity भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। होप सो you understand. चलिए अगला पॉइंट देखते हैं।
In uniform rate of change of velocity in the case of moving body average velocity कितना होगा? ऑलरेडी मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी ये बताया था कि अगर एक बॉडी यूनिफॉर्म रेट से मूव कर रहा है, मतलब यहाँ एक से दो से तीन से चार से ऐसे मूव कर रहा है, इन द सेंस कि अगर ये एक मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा है, ये दो मीटर पर सेकंड से, ये तीन मीटर पर सेकंड से, ये चार, ऐसे सो ऑन बढ़ता जा रहा है। लेकिन यहाँ पर जो चेंज गैप देखिए पर सेकंड, पर सेकंड ये कितनी स्पीड अपनी बढ़ा रहा है, एक, दो से तीन में भी एक, तीन से चार, मतलब इसका जो रेट है बढ़ने का, यानी ये जो चेंज कर रहा है अपनी स्पीड रेगुलर इंटरवल पर कितना कर रहा है, सेम सेम कर रहा है, इक्वल इक्वल। अगर ऐसा कंडीशन रहा तो उस केस में हम एवरेज कैसे निकालते थे, फाइनल को ले लेते थे प्लस इनिशियल को ले लेते थे, मतलब final velocity plus initial velocity whole divided by two. Average निकाल रहे हैं ना, हमने दो नंबर लिया इसलिए डिवाइडेड बाय टू। अगर हमको टोटल निकालना होता तो टोटल डिस्प्लेसमेंट को ऐड करते, डिवाइडेड बाय पर सेकंड की बात थी, मतलब एक दो तीन चार, मतलब डिवाइडेड बाय फिर चार कर लेते। आपको ये बात मैंने लास्ट लेक्चर में भी समझाई थी जब मैं आपको क्या एवरेज स्पीड का कॉन्सेप्ट समझा रहा था। होप सो अब आप समझ गए होंगे। और यहाँ पर एक चीज देख लीजिए, नोटेशन, फाइनल Velocity को रिप्रेजेंट करने के लिए हम कैपिटल वी का यूज करते हैं, इनिशियल Velocity को रिप्रेजेंट करने के लिए स्मॉल you का रिप्रेजेंट, सॉरी स्मॉल you का यूज करते हैं। यहाँ पर एरो क्यों लगा हुआ है, एरो यहाँ पर वेक्टर क्वांटिटी की वजह से लगा हुआ है। अगर यहाँ पर स्केलर होता तो ये एरो नहीं लगता। एरो रिप्रेजेंट कर रहा है, अगर किसी के ऊपर लगा हुआ है तो वो क्वांटिटी क्या है, वो एक वेक्टर क्वांटिटी है। अब चलिए, अब यहाँ पर जो तीसरा पॉइंट लिखा है वो क्या लिखा हुआ है, जरा इसे ध्यान से देखेंगे। तीसरा पॉइंट लिखा है the velocity of a moving body can be negative, positive as well as well as zero. Speed of a moving body can never be negative. अब यहाँ समझिए, अगर आपने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का कॉन्सेप्ट सही से समझा था, सही से पढ़ा था, तो ये सभी चीजें समझना बिल्कुल आसान है। इसीलिए बोल रहा हूं आप लेक्चर बाय लेक्चर देखते चले, स्टार्टिंग से देखें और फॉलो करें। आपका एक भी ऐसा टॉपिक नहीं होगा जो आपको समझ में नहीं आएगा, आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, है ना। हम प्रॉब्लम्स भी देखेंगे एक एक करके, पहले कॉन्सेप्ट खत्म कर लेते हैं, फिर हम क्वेश्चन का सेशन भी लेकर कर आएंगे और सॉल्व करेंगे क्वेश्चन साथ साथ। चलिए यहां पर देखिए, यहां पर लिखा है Velocity जो है नेगेटिव, पॉजिटिव और जीरो तीनों हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि भैया डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम है Velocity, और डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है। कैसे हो सकता है, आपको मैंने एग्जाम्पल दिया था बहुत प्यारा सा, है ना। आप उस लेक्चर को देखें, आपको हर कुछ समझ में आ जाएगा। और इस यही वजह है कि डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव, पॉजिटिव और जीरो हो सकता है, तो Velocity उसको रिलेट करता है, इसलिए Velocity भी नेगेटिव, पॉजिटिव और जीरो हो सकता है। वहीं पर स्पीड, स्पीड रिलेट करता है डिस्टेंस बाय टाइम, यानी डिस्टेंस का रिलेशन है स्पीड के साथ। मतलब डिस्टेंस क्या है, कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, तय की हुई लेंथ कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती, है ना। इसीलिए स्पीड क्या है, कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि डिस्टेंस ही नेगेटिव नहीं हो सकता, और स्पीड और डिस्टेंस का कनेक्शन है भैया, क्योंकि स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम है। Hope so you understand this. चलिए अब कुछ आगे क्वेश्चंस देखते हैं।
यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन गिवन है वो देखते हैं। An insect moves along a circular path of radius 10 centimetre with a constant speed. If it takes 1 minute to move from a point on the path to the diametrically opposite point, find displacement and average velocity. अब समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर क्या बोल रहा है, एक इंसेक्ट है, है ना, जो कि क्या कर रहा है, एक सर्कुलर पाथ पर क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। और जब वो सर्कुलर पाथ पर मूव कर रहा है तो उस सर्कुलर पाथ की जो रेडियस दे सक, दे रखी है, मतलब सर्कुलर पाथ पर मूव कर रहा है तो एक सर्कल में मूव कर रहा है ना, और सर्कल जब बन गया तो उसका रेडियस कितना दे रखा है, 10 सेंटीमीटर। होप सो इतनी बात आप समझ गए होंगे। उसके बाद ये क्या लिखा है कि वो एक कांस्टेंट स्पीड से ही मूव कर रहा है। चलिए ये भी हम समझ गए। उसके बाद लिखा है if it takes 1 minute to move from a point on the path to the diametrically opposite point. कहना क्या चाह रहा है ये? ये कहना ये चाह रहा है कि किसी भी सर्कल का, कोई भी सर्कल बनेगा तो उसका डायमीटर तो होगा ना, तो वही कह रहा है। अगर मान लो यहां से हमने एक डायमीटर खींच दिया और यहां पर एक पॉइंट ए था, यहां पर एक पॉइंट बी था, अब कोई बोलेगा ऐसे खींच दो, आप ऐसे भी खींच के कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है ना, लेकिन जो बात है वो समझने वाली है। अगर यहां पर एक डायमीटर है, इंसेक्ट पॉइंट ए से चला और ये ए से चलकर क्या बोल रहा है, डायमेट्रिकली ऑपोजिट, मतलब ए का ऑपोजिट क्या होगा, इस तरफ ए का ऑपोजिट होगा बी, मतलब ए जो चल रहा है चलकर कहां पहुंचा, बी पर पहुंचा, ए पर ही नहीं पहुंचा, ऑपोजिट की बात कर रहा है, ए के ऑपोजिट यानी सामने कौन सा पॉइंट है, बी है, मतलब ए से चलकर ये बी पर पहुंचा। चलिए अब ध्यान दीजिए कितना टाइम लिया ये, एक मिनट टाइम लिया है, यानी एक मिनट यहां से यहां पर जाने के लिए इसे लगा है, यानी ए के ऑपोजिट यानी बी में जाने के लिए इसे एक मिनट लगा है। अब क्या बोल रहा है, यहां हमें डिस्प्लेसमेंट चाहिए। बहुत सिंपल है यार, एक सर्कल का समझने की बात करो, है ना, समझते हैं हम बात। एक सर्कल का यहां पर टोटल डिस्टेंस कितना कवर होता है बताओ मुझे, टोटल डिस्टेंस कितना कवर होता है एक सर्कल का सरकमफ्रेंस पर, टू पाई आर, है ना। अगर कितना होता है, टू पाई आर. अब समझना, टू पाई आर क्या हो गया, इसका डिस्टेंस हो गया। यहां डिस्प्लेसमेंट मांगा है, अब कंफ्यूज नहीं होना यार टू पाई आर है, क्योंकि यहां पर अगर हमें डिस्टेंस निकालने बोलता, मैं एक डिस्प्लेसमेंट मांगा है लेकिन मैं डिस्टेंस भी आपको समझा दे रहा हूं, समझने की कोशिश करो। तो बॉडी क्या है, ए से बी पर चला है, ए से बी पर चला है तो मतलब ये क्या हुआ है, ये इस पूरे सरकमफ्रेंस का सिर्फ हाफ पाथ कवर किया है, मतलब two pi r divide by two, मतलब पाई आर. तो ये पाई आर जो है ना, ये पाई आर यहां पर डिस्टेंस मांगा नहीं है, लेकिन अगर डिस्टेंस मांगा होता इस क्वेश्चन के अंदर तो हम क्या करते, डिस्टेंस हमारा हो जाएगा पाई इंटू are. ये क्या निकल गया हमारा डिस्टेंस, ये मैं आपको एक्स्ट्रा बता दे रहा हूं। और अब समझिए डिस्टेंस तो निकल गया, हमने ये डिस्टेंस कवर कर लिया, अब इस डिस्टेंस को कवर करने में हम क्या है, पॉइंट ए से पॉइंट बी पर गए, और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, इस पूरे पाथ का जो सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है, एक straight line path. Straight line path क्या है, ए से बी तक जाने के लिए इस सर्कल का डायामीटर क्या है, डायामीटर, मतलब ए से बी पर जाने के लिए। अगर मुझसे यहाँ कोई डिस्प्लेसमेंट पूछे तो डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू हो जाएगी टू इंटू are. अगर मुझसे कोई डिस्टेंस पूछता ए से बी तक जाने के लिए हो जाता पाई आर, क्योंकि ये कंप्लीट सर्कमफ्रेंस का सिर्फ हाफ पार्ट ही कवर किया है, मतलब two pi r by two means pi r, ये हो गया डिस्टेंस। और डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, हमारा शॉर्टेस्ट पॉइंट ए से बी तक, यानी एक स्ट्रेट लाइन पाथ, ये हो गया क्या, कंप्लीट डायमीटर। डायमीटर कितना होता है, two into radius, two into radius. अब यहां पर हमारा हो गया टू और रेडियस की वैल्यू कितनी दे रखी है, टेन, मतलब two into ten it means twenty centimetre. हमारा क्या निकल गया, डिस्प्लेसमेंट निकल गया। समझ रहे हो, होप सो आपको समझ में आ रहा होगा सब बात। अब यहाँ क्या है, Average velocity. Velocity मतलब क्या, Velocity मतलब total displacement by time. Total displacement अपना कितना निकल गया, बीस, है ना, कितना निकल गया अपना, बीस सेंटीमीटर। और टाइम कितना दे रखा है, एक मिनट बाय वन मिनट, मतलब कितना हो गया, ट्वेंटी सेंटीमीटर पर मिनट। हमारा क्या निकल गया, Average velocity इस क्वेश्चन के लिए। होप सो आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। आज के इस सेशन में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, फ्रेंड्स को शेयर करें, बताएं यहाँ पर पढ़ाई हो रही है, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए thank you, have a nice day.